आप लोग उमिद करता हूं आप लोग अच्छे ही होंगे दोस्तों आज के इस वीडियो पर हम एक रास्या में मंदिर के बारे में जानेंगे तो दोस्तों देर किस बात का चलो वीडियो शुरू करते हैं हमारा देश कितना प्राचिन है इस बात का पता कैसे चलता है इस बात का पता चलता है कि यहां के प्राचिन मंदिर अधियासिक इमारत और उनके पास दुकलाग को लेकर हमारा देश भारत में ऐसे कहीं सारे बभ्या मंदिर है जो कि बहुती लोग को प्रिय है इसी तरह आज के इस एपीशोड पे हम एसा एक मंदिर के बारे में जानेंगे जो कि आंध्राप्रदिस के अनन्पुर्जिला पे स्तीत है जिसी का नाम है लेपाक्सी मंदिर ये मंदिर वाल्ड हरीटाज पे भी नाम पे दज़ुके आ गया है ये मंदिर खासतोर पर चूलता हुआ बिलर के लिए भी दुनिया बर पर जाना जाता है इसी मंदीर को यहां के लोग रामयानंकाल से जुर्गे बातों करते हैं इसी मंदु को जाते ही एक हजार साल पुराना नागलिंग देखने के लिए भी मिलेगा इसी मंदी को दखिन भारत पे जादा मानते हैं क्योंकि इसी मंदी का पोरानिक कथा और इतिहास के वज़े से यह मंदी जिसपात पटिका है वह है कि रामयनकाल से जुड़ा है कहते हैं जब रावन माताशीता को अफ़रान करके ले जा रहा था तबी बख्यों के राजा जटायू इसी जागा पर रावन का रास्ता रोके थे और यहीं वो जागा जहां पर रावन और जटायू के बिच यूद हुआ था और जटायू अगायल होके गिरे परे थे इसी मंदिर पर एक बहुती बड़ा प्यर का निशान देखने के लिए मिलेगा इसलिए यहां के लोका लोक इसी प्यर के निशान को माता सीता जी के प्राओं के निशान मानते हैं और ऐसे भी बोलते हैं कि जब जटायो घायोलों के गिरे पड़े थे तब माता सित्य उनकों देखने के लिए इसी परबत पर रुखे थे और जटायू इसी परबत पर स्री राम को रावन का पता पताये थे मंदिय के पास एक बहुती बड़ा नंदी भी देखने के लिए मिलेगा जो कि 27 पिट लंबा और 9 पिट उचाई है जब गराओं ने इसी के बारे में पता लगाए तो पता चला ये लगबक 1000 साल पुराना मुर्ती है और यहां पे एक अद्बुत लिए भी देखने के लिए मिलेगा जो कि बहुती डरामना और आकसित नागलिंग है जबकि बैगानिक ने पता लगाए तो इसका पता चला कि ये भी 1000 साल पुराना मुर्ती है माना जाता है कि बगवान रामने इस लिए इस लिए इस लिए को 1000 साल पुराना माना जाता है इस लिए के उपर एक 20 साल नाग लिए देखने के लिए मिलेगा इसी के उपर एक बिशाल नागमूर्ती है जो कि शीब के अफ्तार भी माना जाता है ये लिंग खुले आस्मान पर विरास्मान है और एसे भी माना जाता है कि प्रभुरान के बाद हनुमान ने भी इसी लिंग को पुजा करते थे इसले इसी लिंग का नाम हनुमान लिंगेश माना जाता है लेकिन इसी मंदिर का सबसे बड़ा रहस्य जो कि छूलता हुआ पीलर है जो कि ये छूलता हुआ पीलर छट से तो जुड़ा है लेकिन नीचे से कुछी उचाईबे रुख गया है अंग्रेज के हुकमत के दोर पर इसी मंदिर का रहस्य और जोलता हुआ पीलर के रहस्य जानने के लिए बीटिस इंजिनियर हेमिंटर ने इसी मंदिर का रहस्य को पता लगाने के लिए गोसिस किये थे और इनी रहस्य के लेकर वापस भी चले गए थे इसी मंदिर पर होने बाला चमतकार को देखकर इसी मंदिर को रहस्यमय मंदिर और डराबना मंदिर भी माना जाता है तो दूस्तो आज के ये लेपाक्सी मंदिर एपिसोड आपको कैसा लेगा मुझे कमेंट करके जरूर बताना और आगे भी एसे रहस्य में मंदिर और टूर गाइड सभी जानने के लिए इसी चैनल को सब्सक्राइब करें और आने वाले सभी वीडियो को देखें